हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, आज मैं आपके पास सबसे बड़ी खुशी की न्यूज़ लेकर आया हूं, जिसके लिए वर्ग एक और वर्ग दो वाले काफ़ी इंतज़ार कर रहे थे। आपके मन में एक ही सवाल चल रहा था कि हमारा सत्यापन की प्रक्रिया कब से शुरू होगी, हमारी ज्वाइनिंग कब से होगी। तो ये आज की न्यूज़पेपर की खबर है दोस्तों, और मुझे शेयर करते हुए बहुत खुशी हो रही है। न्यूज़ बताऊं उससे पहले आपके सोशल मीडिया अभियान को समर्थन का बहुत बहुत धन्यवाद। जो मेरा वीडियो सुन रहा है, ये सिर्फ आपके सोशल मीडिया अभियान जो कि ट्रेंड कर गया था उसके ही कारण इसको बल मिला है दोस्तों कि आपका जो सत्यापन हो चाहे आपकी ज्वाइनिंग हो, प्रक्रिया आ गई है। अब मैं इसको आपको पढ़ के सुना देता हूं खबर। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दूं कि ये दैनिक भास्कर अखबार है जो कि ग्वालियर से निकलता है, बुधवार 3 जून 2020, मध्य प्रदेश। ऊपर जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ से हम शुरुआत करेंगे। शिक्षक भर्ती लोक शिक्षण संचालय ने तैयारी की योजना, योजना आपकी तैयार हो चुकी है। इसकी जो हेडलाइंस है वो आप देखेंगे दोस्तों तो हेडलाइंस ही अपने आप में सुखद है। जैसे कि इसमें क्या लिखा हुआ है वो मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ कि 29 जून से सत्यापन प्रक्रिया, यानी कि 29 जून से आपकी वेरिफिकेशन शुरू हो जाएगी दोस्तों। 1 सितंबर तक स्कूल में पहुंचेंगे नए शिक्षक। 1 सितंबर को आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। कितनी सुखद खबर है दोस्तों। आपने कितना प्रयास, कितना मेहनत और कितनी प्रतीक्षा की थी इस न्यूज के लिए। फाइनली वो न्यूज आ चुकी है। अब हम आगे चलते हैं। जिला शिक्षा अधिकारियों से होगी चर्चा। लॉकडाउन के कारण करीबन 20,000 स्कूली शिक्षकों की अटकी भर्ती प्रक्रिया एक बार फिर से शुरू हो रही है। 29 जून से उम्मीदवारों के दस्तावेजों के सत्यापन का काम शुरू हो जाएगा। स्कूल शिक्षा विभाग की तैयारी के 1 सितंबर तक सभी चयनित शिक्षकों को नियुक्ति देने की है। फिलहाल परिवहन की व्यवस्था सुचारू रूप से शुरू होने का इंतजार किया जा रहा है। जैसे मैंने आपसे कहा था कि आवागमन के जो साधन हैं वो अभी उस हिसाब से शुरू नहीं है, लेकिन जब आपका 29 जून आएगा सब आवागमन के जो साधन हैं वो भी शुरू हो जाएंगे। क्योंकि आवागमन की असुविधा से कोई छूटता है तो भविष्य में दिक्कत आ सकती है। यानी कि आवागमन के चक्कर में यदि किसी की वेरिफिकेशन नहीं हो पाता है तो फ्यूचर में उसे दिक्कत आ सकती है कि वो फिर मांग कर सकता है कि भैया आपके जो साधन थे आवागमन के वो शुरू नहीं हुए थे, इसलिए हम वेरिफिकेशन नहीं करा पाए। तो आपके 29 जून तक सब आवागमन के जो साधन हैं वो बिल्कुल सुचारू रूप से शुरू हो जाएंगे दोस्तों। आगे देखें, सत्यापन प्रक्रिया के लिए जिला शिक्षा अधिकारियों के साथ बुधवार को बैठक होगी। इसमें कोविड 19 से बचाव को लेकर भी चर्चा की जाएगी। यानी आपकी कोरोना वायरस से पूरी एहतियात बरतते हुए आपकी काउंसलिंग की जाएगी। इसमें कोई भी खतरा नहीं रहेगा कि आपके मन में ये संशय हो कि कोरोना वायरस है, उसके चलते यदि काउंसलिंग कराई गई तो खतरा होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आगे की न्यूज़ देखें दोस्तों, सत्यापन 5 जून से जिले में परिवर्तन कर सकेंगे उम्मीदवार। यानी कि आपने जो सत्यापन के लिए जिला चुना है उसमें आप परिवर्तन भी कर सकते हैं कि भैया हमें इस जिले में अब सत्यापन नहीं कराना है, हमें दूसरे जिले में कराना है। आगे खबर देखें दोस्तों, लोक शिक्षण संचालय ने सीधी भर्ती के तहत प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट और प्रोविजनल वेटिंग लिस्ट में शामिल उम्मीदवारों के दस्तावेज अपलोड करने और पूर्व में अपलोड किए गए दस्तावेजों में हुई त्रुटि में सुधार करने का मौका दिया है। इसके साथ उम्मीदवार सत्यापन के लिए पहले चुने गए जिले में अपनी सुविधा के अनुसार परिवर्तन कर सकते हैं। उच्च माध्यमिक शिक्षक पद के लिए 5 से 12 जून और माध्यमिक शिक्षक पद के लिए 10 से 24 जून तक उम्मीदवार शामिल हो सकते हैं। तो ये आप परिवर्तन कर सकते हैं, कोई भी आपकी त्रुटि रह गई हो उसे आप ठीक करा सकते हैं। आपको जो जिला आपने चुना था कि भैया हमें इसमें काउंसलिंग में भाग लेना है, वो जिला जिला भी आप बदल सकते हैं दोस्तों। आगे देखें, उम्मीदवारों को तय स्लॉट में बुलाया जाएगा। यानी कि जो कोविड नाइन्टीन है उससे बचाव के लिए उम्मीदवारों को एक स्लॉट में बुलाया जाएगा। अब इसमें आगे देखें, लोक शिक्षण संचालय के संचालक गौतम सिंह ने बताया कि उम्मीदवारों को सुरक्षा पहली प्राथमिकता होगी, इसलिए उन्हें उनके द्वारा चुने गए जिले में से एक निर्धारित स्लॉट में बुलाया जाएगा। इसके लिए करीब दो घंटा का एक स्लॉट रहेगा जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग के पालन हो सके। परिस्थितियों को देखकर कुछ बदलाव किया जा सकता है। तो दोस्तों ये बहुत अच्छी बात है कि आपको तय स्लॉट में बुलाया जाएगा और एक जो आपका वेरिफिकेशन होगा उसमें दो घंटे का समय दिया जाएगा, यानी कि कम लोगों को बुलाया जाएगा, सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखा जाएगा और वो वेरिफिकेशन का दो घंटे का समय रहेगा। तो उसमें आप आराम से वेरिफिकेशन करा सकते हैं, क्योंकि दो घंटे का समय बहुत होता है दोस्तों, और आपको एक डेट और एक समय बता दिया जाएगा जिससे कि कोरोना वायरस का जो खतरा है वो भी ना रहे। आगे देखें, स्पष्ट गाइडलाइंस जारी की जानी चाहिए। उम्मीदवार आनंद मिश्रा जी का कहना है कि विभाग भर्ती प्रक्रिया से अधिक समय न लगाए और स्कूल खुलने से पहले, यानी कि नए सत्र से पहले शिक्षकों की नियुक्ति की जाए। पूरा शेड्यूल स्पष्ट गाइडलाइंस के जारी किया जाए ताकि उम्मीदवार तैयारी कर सकें। स्कूल शिक्षा विभाग के स्कूल में उच्च माध्यमिक के पंद्रह हजार और माध्यमिक शिक्षा के छप्पन सौ सत्तर पद के लिए भर्ती रुकी हुई है। तो ये सबसे बड़ी न्यूज है दोस्तों आज की। आज की सबसे बड़ी खबर ये आपके लिए है जो मध्य प्रदेश दैनिक भास्कर ग्वालियर से निकलता है, बुधवार 3 जून 2020 पेज नंबर 2 पर दी गई है। और मुझे बहुत खुशी हो रही है इसे आपके साथ शेयर करते हुए दोस्तों, क्योंकि आपने जितनी मेहनत के साथ पढ़ाई की, उस पढ़ाई से जितने अच्छे नंबर हासिल किए, उसके बाद आपको एक नया, नया पद स्थापना मिल जाए। मैं कहूँ कि इस तक पहुँचने के लिए जो वेट किया है, जो इंतज़ार किया है दोस्तों, वो अपने आप में बहुत लंबा था। और इंतज़ार किसी भी चीज़ का किया जाए वो लंबा ही होता है। एक एक दिन आपने कैसे निकाला है, मैं आपके साथ रहा हूँ, मैं वीडियो लाया हूँ, मैंने आपके कमेंट पढ़े हैं, मुझे पता है आपकी मनोस्थिति पता थी, आपके जो कमेंट्स आता था उन्हें पढ़ता था, और कहीं ना कहीं मन में ये जरूर लगता था दोस्तों कि काश इनकी ज्वाइनिंग नए सत्र में हो जाए। और इसी को लेकर सोशल मीडिया का अभियान चलाया गया है आपके द्वारा दोस्तों। इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको श्रेय जाता है, आपसे जुड़े चैनलों को श्रेय जाता है कि सोशल मीडिया अभियान से हमने ये बात सभी तक पहुंचाने में कामयाब हुए। और आप देख रहे हैं इसका नतीजा क्या हुआ, आपकी डेट्स जारी कर दी गई हैं। बहुत जल्दी ये डेट्स आपको एमपी ऑनलाइन पर देखने को मिल जाएंगी दोस्तों। तो इसमें जो आपकी मुहिम रही, सोशल मीडिया, कहते हैं ना कि सोशल मीडिया पर ट्वीट करने से क्या कुछ होता है, ये होता है दोस्तों। अप्रैल में हमने ये शुरू की थी, मैंने आपके सामने बात रखी थी, आप सबने एग्री किया था कि सर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए और हमारी ज्वाइनिंग दी जाए, और मुझे यकीन था कि नए सत्र में आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी यदि हम अपनी बात सभी तक पहुंचाने में कामयाब रहे। और आप देख रहे हैं दोस्तों, 29 जून से सत्यापन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। 29 जून तक आपको सारे डॉक्यूमेंट्स संभाल कर रखने हैं। जो आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, यानी कि जिसकी फोटोकॉपी ना हो, फोटोकॉपी करा ले, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी आपको चाहिए दोस्तों। यदि आपने उस समय फॉर्म फिल करते हुए उसमें कोई त्रुटि कर दी थी, कोई डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना था वो नहीं कर पाए थे, तो वो भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा आपने जो स्कूल चुने थे पहले, ठीक है दोस्तों, जो भी आपने जिले चुने थे, जिस जिले में आपको जाना है वो जिले में परिवर्तन कर सकते हैं। बहुत से भाई बहनों के सवाल आ रहा है कि सर जो हमने चॉइस फिलिंग की थी स्कूलों में, क्या उसमें परिवर्तन कर सकते हैं? तो उसमें नहीं हो सकता मेरे दोस्तों। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि उसमें इसमें लिखा नहीं है कि आप स्कूलों को जो क्रम है उसमें भी परिवर्तन कर सकते हैं, तो वो तो लॉक है। लेकिन आप जिले में परिवर्तन कर सकते हैं। कोई भी डॉक्यूमेंट जो है वो आपने नहीं लगा पाया तो अब लगा सकते हैं, है ना। और वर्ग दो वाले हैं, बहुत से लोगों ने डॉक्यूमेंट्स अपलोड ही नहीं किए थे तो वो कर सकते हैं। कोई त्रुटि रह गई थी, बहुत से भाई बहन कह रहे हैं कि हमने विश्वविद्यालय का नाम गलत डाल दिया था, हमने डेट ऑफ बर्थ गलत डाल दी थी, और भी छोटी छोटी जो नाम की स्पेलिंग हो गई वो हमने फॉर्म फिल करते समय गलत डल गई थी, तो वो सब आप ठीक कर सकते हैं। काफ़ी समय है दोस्तों। और इसके बाद 29 जून को आपको एक समय दिया जाएगा।
एक डेट दी जाएगी, उसमें आप सत्यापन कराएंगे, यानी कि आपके 29 जून से लेके और जी जुलाई तक सत्यापन का कार्य चलना है मेरे दोस्तों। और 1 सितंबर को आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी, नए स्कूल में आपकी पदस्थापना हो जाएगी। दोस्तों, आपने जितनी मेहनत की, जितना आपने प्रयास किया है, उसके आगे ये जो आपको एक मंजिल पे आप पहुंच गए उसके आप वाकई में हकदार हैं। तो ये वीडियो एक आपको मुझे खुशी बांटते हुए बहुत खुशी हो रही है दोस्तों, क्योंकि मैं आपसे मानसिक रूप से इतना जुड़ा हुआ हूं कि लगता है कि जैसे कि मेरा ही काम ये हो रहा है और एक मन में बड़ा आनंद और खुशी हो रही है इस न्यूज़ को पढ़ते हुए। तो दोस्तों, ये वीडियो एक सूचना मात्र था, आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन भाई बहनों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि अक्सर ऐसे वीडियो मैं लाता रहता हूं। आपने इस वीडियो को देखने के लिए इतना समय निकाला, उसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद।